हे डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे MeeNCaT PC चैनल में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आप सभी स्टूडेंट्स को PartOfComputer के बारे में बताएंगे। Computer के कितने पार्ट होते हैं, यानी कि computer कितने पार्ट को जोड़ने के बाद रेडी होता है और सभी पार्ट का काम क्या होता है। आज मैं ये सारी चीज़ें आप सभी के सामने एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। आप सभी स्टूडेंट ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। आज हम आपको सब कुछ इस वीडियो के बारे में बताएंगे, ठीक है। चलो आओ देखते हैं। हमारा जो ये मॉनिटर होता है ना, इस बात को सोचना, ये जो ये जो हमारा दिखता है ना, ये computer नहीं होता है। अगर आप सभी इस चीज़ को देखकर अंदाज़ा लगा देते हैं कि this is my computer, no, this is a display. Display ये स्क्रीन डिस्प्ले होता है। ये अगर सिर्फ ये है तो इसका मतलब है कि जैसे टीवी हमारा होता है ना, वैसे एक डिस्प्ले स्क्रीन होता है। ये ये computer तब बनता है, ये मॉनिटर जो हमारा computer तब बनता है जब mouse, PSU, CPU, CPU controller, motherboard, ठीक है, ध्यान से देखना, expansion card, RAM, SSD, HD, speaker और कीबोर्ड, ये सभी के सभी जितने भी कंपोनेंट हैं, जब ये सभी कंपोनेंट हमारे आपस में जुड़ जाते हैं, सब आपस में जुड़ जाएंगे जब, तब हमारा ये मॉनिटर हमारा जो है ना फुल्ली computer कहलाएगा। ध्यान से देखना, तब हमारा मॉनिटर क्या होता है, फुल्ली computer कहलाता है। अगर आपके पास सिर्फ मॉनिटर है, यानी डिस्प्ले है, स्क्रीन है, ये सिर्फ है, ये ध्यान से देखिएगा ये है, तो इसका मतलब ये तुम्हारा computer नहीं होता है। तो आओ चलो देखते हैं हम इसके बारे में, और आप सभी को मैं ब्रीफ में एक्सप्लेन करूंगा अबाउट this. चलो, सबसे पहला पार्ट हमारा होता है माउस। माउस हमारा किस काम आता है, ध्यान से देखिएगा। हमारा माउस हमारे computer का एक पार्ट होता है, ठीक है। अगर हमारे जितने भी पार्ट हैं किसी एक पार्ट को मिस कर दिया जाए तो हमारा computer जो होता है ना सक्सेसफुली एक्सेस नहीं कर सकता। चलो हम माउस के बारे में देखते हैं। माउस हमारा एक ऐसा कंपोनेंट होता है, आउटपुट हार्डवेयर डिवाइस है, ठीक है, जो हमारे मॉनिटर में जो कर्सर होता है, जैसे ये कर्सर जो ब्लिंक कर रहा है, इस कर्सर को ऊपर नीचे स्क्रॉल करने के लिए काम आता है। ऊपर नीचे स्क्रॉल करने के लिए जो बीच में बटन देख रहे हो ना, इसके थ्रू हम अपने कर्सर को ऊपर नीचे करेंगे तो हमारे मॉनिटर में जो पेज होता है वो पेज अप और डाउन होता है, ठीक है। अगर किसी भी पॉइंट को, जैसे ये तुम्हारा my computer है, यहाँ पर तुम्हें क्लिक करना है तो अपने माउस को लेकर के जाओगे, इस वाले बटन के साथ आप इसे क्लिक करोगे तो तुम्हारा इस पार्ट पर क्लिक होगा और तुम्हारा क्या होगा, जो माई कंप्यूटर है, जो भी फोल्डर है ओपन हो जाता है। माउस का तो काम इतना होता है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, इसमें एक राइट भी बटन होता है, राइट बटन, राइट बटन भी क्या होता है, राइट बटन हमारा जैसे आपके सिस्टम को रिफ्रेश करना है तो राइट बटन को क्लिक करोगे, रिफ्रेश, कॉपी, पेस्ट, कट, सारी बटन यहाँ पर आपको दिख जाएंगी। आप रिफ्रेश कर लो, कॉपी कर लो, कट कर लो, पेस्ट कर लो। ये काम किसका होता है, ये काम हमारा होता है राइट बटन का, ठीक है। ओपन करने का काम क्या होता है, लेफ्ट बटन का। ऊपर नीचे करने का काम क्या होता है, हमारे माउस का होता है। ध्यान से देखिएगा, हमारे किसका होता है, माउस का होता है। तो चलो हम आगे बढ़ते हैं अपने सेकंड कंपोनेंट के पास। सेकंड पार्ट हमारा क्या होता है, सेकंड पार्ट हमारा क्या है, पीएसयू। ध्यान से देखिएगा, अब हमारा सेकंड पार्ट क्या है, पीएसयू है। पीएसयू क्या करता है, पावर सप्लाई यूनिट। ध्यान से देखिएगा, पीएसयू हमारा क्या होता है, पावर सप्लाई यूनिट। ये क्या करता है, हमारे सिस्टम को, जो ये हमारा कंप्यूटर है, कितनी पावर चाहिए इसको, उसका मेजरमेंट करके पीएसयू हमारा कंप्यूटर के एक्सेस होने के लेवल का पावर सप्लाई कर देता है। अगर पीएसयू को हटा दिया जाए तो हमारा जो कंप्यूटर मॉनिटर है, हमारा जो ये केस, कंप्यूटर केस है सीपीयू का, ये हमारा पावर कंट्रोल नहीं कर पाएगा और हमारा सिस्टम क्या है, सीपीयू या सिस्टम हमारा हाई इलेक्ट्रिसिटी के कारण ब्लास्ट हो जाएगा। तो सबसे बेहतर काम है कि कंप्यूटर को उसको जितनी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, जितनी विद्युत चाहिए, उतना इलेक्ट्रिसिटी उसे मिले। इसके लिए हमारा PSU power control unit, power supply unit का यूज किया जाता है। ध्यान से देखिएगा, फर्स्ट पार्ट माउस था, सेकंड पार्ट हमारा पीएसयू था। चलो अब हम थर्ड पार्ट के बारे में देखते हैं। थर्ड पार्ट हमारा क्या है, CPU. CPU central processing unit, central processing unit CPU. CPU क्या बोला जाता है, सीपीयू का दूसरा नाम क्या होता है, what is the brain of computer. इस कंप्यूटर का ब्रेन क्या होता है, CPU is the brain of computer. ध्यान से देखिएगा, अगर कोई क्वेश्चन पूछे what is the brain of computer, तो CPU is the brain of computer. अगर कोई पूछे what is the heart of computer, computer का हृदय कौन है, तो कंप्यूटर का हृदय भी क्या होता है, सीपीयू ही होता है। कंप्यूटर का ब्रेन भी सीपीयू है, कंप्यूटर का हार्ट यानी हृदय भी सीपीयू है। जैसे इंसान के पास हार्ट होता है, अगर इंसान का हार्ट अटैक हो जाए तो इंसान की जो बॉडी होती है डेड बॉडी बन जाती है, बॉडी खराब। ऐसे हमारे कंप्यूटर में भी यदि सीपीयू हमारा खराब गया तो ये हमारा कंप्यूटर डेड बॉडी की तरह हो जाता है, डेड कंप्यूटर हो जाता है, कोई काम नहीं कर सकता है। ध्यान से सोचिएगा, तो इसका मतलब ध्यान से सुनिए, जैसे ह्यूमन बॉडी के लिए, जैसे मानव के शरीर के लिए उसका ब्रेन, उसका हार्ट जितना हेल्पफुल है, वैसे हमारे कंप्यूटर के लिए हमारा सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट भी उतना ही हेल्पफुल होता है। ध्यान से देखिएगा, उतना ही हमारा हेल्पफुल सीपीयू होता है। इसीलिए सीपीयू, जरा सा भी सीपीयू में प्रॉब्लम होती है, पूरे के पूरे कंप्यूटर का सिस्टम जो है खराब हो जाता है, हिल जाता है। इसीलिए इसे क्या कहते हैं, सीपीयू को हार्ट ऑफ कंप्यूटर या फिर ब्रेन ऑफ कंप्यूटर के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान से देखिएगा। तो ये तो आप सीपीयू के बारे में पढ़े, तीसरा कंपोनेंट था, third component, first component, second component and third component, तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे कंप्यूटर के लिए। चलो अब फोर्थ कंपोनेंट के बारे में जानते हैं, सीपीयू कूलर। सीपीयू कूलर क्या करता है, ध्यान से देखना। मैंने बताया कि सीपीयू हमारा ब्रेन और हार्ट का काम करता है कंप्यूटर के लिए। जैसे हमारी जो बॉडी होती है, हमारी बॉडी में क्या होता है कि हमारी बॉडी को एक बेहतर कंडीशन देने के लिए हमारा जो blood circulation, heart rate, pulse rate होता है, पल्स रेट नॉर्मल अगर हो तो हमारा जो हार्ट है वो नॉर्मली काम करता है। बात को सुनना, ऐसे हमारे सीपीयू में कोई प्रॉब्लम ना आने पाए, इसीलिए सीपीयू को कूल करने के लिए सीपीयू कूलर लगाया जाता है। यानी ध्यान से देखना, इलेक्ट्रिसिटी हम इसमें आएगी, इलेक्ट्रिसिटी इसमें प्रवेश करेगी तो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से सीपीयू हमारा हीट होगा, और सीपीयू अगर हीट होगा तो सीपीयू के ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए सीपीयू हीट ना हो, इसीलिए सीपीयू को कूल करने के लिए सीपीयू कूलर का यूज किया जाता है। एक फ़ैन होता है, एग्जॉस्ट फैन, लैपटॉप या डेस्कटॉप में लगता है, चलता है, ध्यान से सुनिएगा। तो सीपीयू को कूल करने के लिए सीपीयू कूलर का यूज किया जाता है। यदि सीपीयू कूलर का यूज ना किया जाए तब क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। अगर सीपीयू कूलर ना है तो तुम्हारा जो सिस्टम है, आप इस सिस्टम को अपने लैपटॉप या अपने डेस्कटॉप को बहुत देर तक एक्सेस नहीं कर सकते हैं। सीपीयू हीट हो जाएगा और तुम्हारा सिस्टम या तो सीपीयू ब्लास्ट होगा, सीपीयू सर्किट जल जाएगा और तुम्हारा सिस्टम खराब हो जाएगा, या फिर सीपीयू सिस्टम क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा, या तो सीपीयू सिस्टम क्या हो जाएगा ना, वो इलेक्ट्रिसिटी की वजह से पूरी तरीके से जो होता है धुआँ सा फेंक देगा। अब सीपीयू कूलर क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी को सीपीयू लेता है और सारी सप्लाई करता है। सीपीयू जितना हीट होता है सीपीयू कूलर उसे उतना कूल करता है और सिस्टम तुम्हारा मैनेजमेंट, सिस्टम मैनेजमेंट बराबर इक्वल रहता है। इसलिए तुम्हारा अपने इस लैपटॉप, अपने डेस्कटॉप को दो घंटे, चार घंटे, छः घंटे, दस घंटे कंटिन्यू चला सकते हो। लेकिन अगर सीपीयू कूलर हटाया जाए तो तुम्हारा सिस्टम एक घंटे के अंदर ही ब्लास्ट हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, सीपीयू खत्म, सीपीयू खराब, तो तुम्हारा जो लैपटॉप डेस्कटॉप है पूरी तरीके से बर्बाद।
ध्यान से सुनिएगा। अब ध्यान से देखिए, चार पार्ट के बारे में तो आपने देख लिया। अब चलो हम फिफ्थ पार्ट के बारे में देखते हैं, मदरबोर्ड क्या होता है। मदरबोर्ड का जो नाम होता है इसे हम सुपर बोर्ड या सिस्टम बोर्ड के नाम से भी जानते हैं। सिस्टम बोर्ड, जैसे ध्यान से देखिएगा, आपके पास एक्सटेंशन बोर्ड होता है ना, एक प्लग लगाए, एक्सटेंशन बोर्ड लगा करके बहुत सारे प्लग की कैपेसिटी कनेक्टिविटी को कर सकते हैं। ऐसे हमारा जो मदरबोर्ड होता है ये सिस्टम बोर्ड होता है। इसमें क्या होता है, ये जितने भी पार्ट हैं, ये ये जितने भी पार्ट हैं, सभी पार्ट को ये जो है ना आपस में कनेक्ट करके रखता है। ध्यान से देखिएगा, ये सभी पार्ट को आपस में कनेक्ट करके रखता है। मदरबोर्ड सिमिलरली जानते हो कैसे काम करता है? जैसे ह्यूमन बॉडी, हमारी शरीर की जो बैकबोन होती है, रीढ़ की हड्डी, हमारी रीढ़ की हड्डी क्या करती है, सभी हड्डियों को, हमारे पसलियों को आपस में कंबाइन करके जोड़ के रखी हुई होती है। ऐसे हमारे सिस्टम में जो मदरबोर्ड होता है, इसको हम दूसरे नाम से क्या बोलते हैं, बैकबोन ऑफ कंप्यूटर। मदरबोर्ड को किस नाम से जानते हैं? Backbone of computer. हमारे ये कंप्यूटर का बैकबोन होता है, यानी कि रीढ़ की हड्डी का काम करता है। ये हमारा मदरबोर्ड सभी कंपोनेंट को, जितनी भी ये एक्सटर्नल बोन्स हैं, इन सबको आपस में कंबाइन करके रखता है, सिस्टम को हमारे मजबूती देता है। सिमिलरली जैसे हमारी बॉडी में जो रीढ़ की हड्डी होती, बैकबोन होता है, वो हमारे सभी हड्डियों को आपस में कनेक्ट करके हमारी बॉडी को जो है ना स्ट्रांग रखता है। ऐसे हमारा मदरबोर्ड क्या करता है, मदरबोर्ड भी हमारा सभी कंपोनेंट को आपस में जोड़ कर रखता है और हमारे सिस्टम को बेहतर मजबूती प्रदान करता है। ध्यान से देखिएगा, तो ये तो मदरबोर्ड का काम था। मदरबोर्ड भी हमारा एक बहुत ही नेसेसरी एंड इम्पोर्टेंट डिवाइस होता है, ठीक है। चलो एक्सपेंशन कार्ड क्या करता है? एक्सपेंशन कार्ड बेसिकली हमारे सिस्टम की कैपेसिटी को बढ़ा देता है। एक्सपेंशन कार्ड क्या होता है? हमारे सिस्टम की कैपेसिटी को बढ़ा देता है। कैपेसिटी जैसे जैसे ह्यूमन की बॉडी में एक रोटी दो रोटी खाने की कैपेसिटी है, और उस कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए चार रोटी पाँच रोटी खाने के लिए ना तुम्हारे बॉडी बॉडी के जो ले लीवर है लीवर है, उस लीवर को मेंटेन करना पड़ेगा। जैसे जब लीवर बहुत अच्छा होगा तो रोटियाँ ज़्यादा खा सकोगे। ऐसे हमारा एक्सपेंशन एक्सपेंशन कार्ड जितना ज़्यादा होगा हमारे सिस्टम में, हमारे सिस्टम की कैपेसिटी उतनी ही मैक्सिमम उतनी ही ज़्यादा होगी। ध्यान से देखिएगा, हमारे सिस्टम में उतना ही ज़्यादा कैपेसिटी का वर्क तुम कर सकते हो। ये तो काम था हमारे एक्सपेंशन बोर्ड का। अब हमारे रैम की बात को सुनिएगा। रैम हमारा क्या होता है? Random access memory, RAM.
Random access memory. RAM हमारा परमानेंट स्टोरेज नहीं होता है, RAM is a temporary storage memory. RAM में यदि कोई चीज़ तुम सेव कर रहे हो तो रैम में कोई भी चीज़ परमानेंट स्टोर नहीं होती है, इसमें चीज़ें टेम्प्रोरी स्टोर होती हैं। जैसे तुम अपने लैपटॉप यानी लैपटॉप को, डेस्कटॉप को अपने स्विच ऑफ करोगे, रैम तुम्हारा ऑटोमेटिक जो चीज़ों को सेव किया रहेगा सबको एम्प्टी कर देगा, सभी चीज़ों को खाली कर देता है। जैसे सिस्टम को दोबारा ओपन करोगे तो इसमें जो चीज़ें सेव थी वो चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। इसीलिए रैम क्या होता है, रैम हमारा परमानेंट स्टोरेज डिवाइस नहीं होता है, ये टेम्प्रोरी स्टोरेज डिवाइस होता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ रैम क्या करता है, रैम हमारा हमारे सिस्टम को स्पीड प्रोवाइड करता है। यानी रोम में, रोम क्या होता है, रोम में चीज़ें परमानेंट स्टोर होती हैं। रोम के परमानेंट स्टोर चीज़ों को एक्सेस करने के लिए, एक्सेसिबिलिटी देने के लिए हमारे रैम का यूज होता है। जैसे अगर हमारा रोम ज़्यादा है, रैम कम है, तो हमारे सिस्टम में क्या होगा, बार-बार हैंग वाली प्रॉब्लम आएगी। जैसे आपके पास मोबाइल है, एग्जाम्पल के लिए दो, एक मोबाइल है जिसमें दो जी बी का रैम है और सिक्सटी फोर जी बी का रोम है। तो दो जी बी का रैम सिक्सटी फोर जी बी के रोम के साथ ना कम पड़ जाता है। इसीलिए अगर ऐसी मोबाइल को चलाते हो तो तुम्हारा मोबाइल क्या करेगा, हैंग करने लगता है। अगर यही रैम की साइज को चार जी बी करके इसको सिक्सटी फोर किया जाए, तब हमारे सिस्टम का रैम का और रोम का जो मेंटेनेंस होता है वो बना रहता है। और हमारी जो डिवाइस होती है, चाहे मोबाइल हो, चाहे लैपटॉप हो, चाहे डेस्कटॉप हो, वो डिवाइस हमारी क्या होती है ना, परमानेंट रैम और रोम की कैपेसिटी इक्वल होने की वजह से एक्सेस होता रहता है और हमारा सिस्टम हैंग नहीं होता है। इसलिए हमेशा याद रखें, अपने रैम को तगड़ा लेना, रोम अगर कम भी है, फोर सिक्सटी फोर है बेहतर है, लेकिन फोर के साथ वन ट्वेंटी एट है या ज़्यादा है तो तुम्हारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट होती है। रैम और रोम का इक्वलिटी का सामंजस्य होना बहुत ही ज़रूरी होता है। ठीक है, आई थिंक रैम रोम आप समझ गए होंगे। अब आते हैं हम एसएसडी के पास, सॉलिड स्टेट ड्राइव के पास। एसएसडी ये हमारा परमानेंट स्टोरेज डिवाइस होता है। एसएसडी हमारा क्या होता है, हमारा एसएसडी परमानेंट स्टोरेज डिवाइस होता है। पहले क्या होता था, पहले एसएसडी की जगह hard disk HDD hard disk drive आता था।
क्योंकि जब हार्ड डिस्क हमारा है था तो हमारा एसएसडी नहीं था, लेकिन आजकल के सभी सिस्टमों में, सभी लैपटॉप में क्या होता है, हार्ड डिस्क को हटा करके एसएसडी लगाया गया है। क्यों? क्योंकि हार्ड डिस्क और एसएसडी में क्या होता है ना कि हार्ड डिस्क हमारा जो होता है उसमें बहुत सारे लेयर्स होते हैं, उसके अंदर हमारी मेमोरी जाती है, सेव होती है, और रैम को वहाँ से मेमोरी को स्पीड देने, सर्च करने में प्रॉब्लम होती थी। अब हमारा एसएसडी क्या करता है, हमारे सिस्टम को डायरेक्ट एसेसिबिलिटी रैम से कनेक्ट करा देता है। हमारे सिस्टम में जो स्पीड होती है वो लो नहीं होती, हमारा सिस्टम जो है स्पीड उसका, हमारा सिस्टम स्लो काम नहीं करता है। तो इसीलिए H D D hard disk drive क्या था, वो सस्ता था, चीप था, लेकिन एस एस डी हमारा क्या हो गया, अब हार्ड डिस्क ड्राइव से बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है। आप अगर hard disk drive H S D एक टी बी का लेने जा रहे हो तो आपको मार्केट में दो हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा, लेकिन अगर एक टी बी का एस एस डी आप लेने जा रहे हो तो आपको मार्केट में दस हज़ार रुपये तक पे करने पड़ सकते हैं। यहाँ से देखिए कितना महंगा है, दो हज़ार और दस हज़ार का फ़र्क पड़ रहा है। तो इसका मतलब है कि महंगा है तो अच्छा भी होगा। ध्यान से सुनिएगा। तो इसीलिए अपने लैपटॉप को जब खरीदने जाना ना तो एसएसडी देख के लेना। अगर एचडीडी लगा है, हार्ड डिस्क ड्राइव लगा है, वैसे अब तो बंद हो गया, कंपनियों ने बंद कर दिया एचएसडी के साथ, हार्ड डिस्क ड्राइव के साथ लैपटॉप डेस्कटॉप बनाना। डेस्कटॉप तो अभी चल रहे हैं, लैपटॉप बनाना बंद हो चुका है। तो आप सभी अपने सिस्टम की एसएसडी को और रैम को चेक करना, ध्यान से सोचिएगा। अगर आपके लैपटॉप में एचडीडी है, हार्ड डिस्क ड्राइव है, तो कभी भी उसे मत परचेज करिएगा। तो हार्ड डिस्क ड्राइव और एसएसडी ये हमारे नेक्स्ट पार्ट थे हमारे कंप्यूटर के, ध्यान से देखिएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने और सभी पार्ट के लिए पास, ठीक है। हमारा नेक्स्ट पार्ट क्या है, हमारे कंप्यूटर का नेक्स्ट पार्ट है स्पीकर। स्पीकर क्या होता है, हमारे सिस्टम में जब सारे कंपोनेंट ऐड होते हैं तो स्पीकर हमारा क्या करता है, हमारे सिस्टम में जो वॉल्यूम हो, आवाज़ होती है, वॉल्यूम होता है, उस वॉल्यूम को जो है ना बढ़ाता है, घटाता है, आवाज़ को अच्छे से बेहतर प्रोवाइड करता है। आवाज़ को सुनने के लिए हम स्पीकर लगाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट हमारा क्या होता है, कीबोर्ड। कीबोर्ड हमारा क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। हमारे कीबोर्ड में बटन्स होते हैं, ठीक है। कुछ भी हमारे सिस्टम में लिखने के लिए, कुछ भी हमारे सिस्टम में करने के लिए जो हम बताते हैं, जो हम चलाते हैं, जो हमें जैसे लिखना है, कुछ भी राइट करना है, तो हमारे अपने कीबोर्ड के थ्रू हम कर सकते हैं। अगर हमारे पास कीबोर्ड नहीं है, हमारा सिस्टम के पास ये वाला पार्ट नहीं है, तो हम इस सिस्टम में जो है काम नहीं कर सकते हैं, कोई भी राइटिंग या कोई भी चीज़ें ऐसा पेंट वगैरह नहीं कर सकते हैं।
तो अब देखिएगा इसमें सभी जितने भी पार्ट हैं सभी पार्ट का, यानी माउस देखो, विदाउट माउस सिस्टम नहीं चलेगा। पीएसयू का होना, पावर सप्लाई यूनिट का होना मस्ट है। अगर ये भी नहीं है तब भी हमारा सिस्टम नहीं चलेगा। सीपीयू यार ब्रेन है, हार्ट ऑफ कंप्यूटर होता है, इसके बिना तो कुछ नहीं हो सकता है। सीपीयू कूलर के बिना चल सकता है लेकिन आधे एक घंटे तक, उसके बाद सीपीयू ब्लास्ट, सिस्टम खत्म। तो ये भी मैंडेटरी हो जाता है, ये भी कंपोनेंट जो है हमारा ना इंपॉर्टेंट बन जाता है। मदरबोर्ड बैकबोन है, बैकबोन ऑफ कंप्यूटर है। शरीर के बैकबोन यानी रीढ़ की हड्डी को निकाल के फेंक दो, बॉडी किस काम हो जाएगी, उसी तरीके से अगर मदरबोर्ड को हटा दोगे तो हमारा सिस्टम उसी काम का हो जाएगा। तो अब तुम समझ सकते हो ये कितना इंपॉर्टेंट है, most and most important part ये भी है। एक्सपेंशन कार्ड, लीवर हटाओ, बॉडी ख़त्म। ऐसे कैपेसिटी देता है, कैपेसिटी प्रोवाइड करता है। एक्सपेंशन कार्ड हटाओगे, सिस्टम ब्लास्ट, सिस्टम का काम करना बंद। रैम होना मस्ट है, विदाउट रैम कुछ हो नहीं सकता है। अगर कुछ स्टोर करते हो तो एसएसडी या एचडीडी भी होना ज़रूरी है। Without SSD, without HDD अपने सिस्टम में कुछ भी स्टोर नहीं कर सकते हो। उसके बाद स्पीकर बहुत ज़रूरी नहीं होता, स्पीकर नहीं भी है तो आप सॉन्ग्स वगैरह, मूवीज वगैरह नहीं देख सकते हैं। बस कीबोर्ड बिना कुछ नहीं हो सकता, without keyboard you are anybody doesn't type anythings. अगर बिना कीबोर्ड के सिस्टम को चला रहे हो तो अपने सिस्टम में कुछ भी टाइप नहीं कर सकते हो। तो ये सभी तुम्हारे कंप्यूटर के पार्ट्स रहे। यदि आप सभी बच्चों को कोई भी प्रॉब्लम इस वीडियो में आए तो आप सभी ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। आप सभी को MeeNCaT PC के साथ रहने के लिए बहुत बहुत बधाई। आप सभी को MeeNCaT PC चैनल में हमेशा स्वागत है। मैं पंकज पांडे आपका मोस्ट welcome अपनी वीडियोज में हमेशा करता रहूँगा।